नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्वीडन टी टेन का सेकेंड मैच जो खेला जाएगा F O R versus B O T के बीच। गाइस, यहाँ पे एफ ओ आर डिव्यू करने वाला है और बी ओ टी ना एक मैच ऑलरेडी इस सीजन में खेल के आ रहा है, तो हम लोग इस वीडियो में दोनों ही टीम के बारे में डिस्कस करेंगे। नो डाउट हम लोग को फर्स्ट मैच से कुछ आइडिया मिलने वाला है बीओटी कैसा खेला था और इस मैच में कैसा खेल सकता है, बट जो एफओआर है ना वो एकदम डेब्यू करेगा। उनका प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर से स्टार्ट करके उनके प्लेयर्स स्टैट सब कुछ आपको मिलेगा। साथ ही साथ बीओटी का भी पास्ट के रिकॉर्ड में डिस्कस करूंगा, तो मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप लोग चैनल में न्यू हो तो फटाफट से सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल दबा लो, ताकि जो सीज़न है गाइस बारह दिन का सीज़न होगा ये स्वीडन टी टेन, और साथ ही साथ अदर डोमेस्टिक इंटरनेशनल भी चलते रहेंगे, तो सभी के एक्सक्लूसिव कवरेज आपको मिलेगा। तो चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल दबा लेना। अब आता हूँ मैं इस मैच के ऊपर। वेन्यू होगा नॉर्सबर्ग क्रिकेट ग्राउंड, जहाँ पे सेम वेन्यू में फर्स्ट मैच भी खेला जाएगा। अस्सी से सौ के बीच रन रहना चाहिए गाइस। फर्स्ट मैच है एंड दोनों टीम ज़्यादा एक्सपीरियंस साइड नहीं है ईसीएन में, नो डाउट इनके डोमेस्टिक टी टेन चल रहा है। स्वीडिश टी टेन कप मैं आऊँगा उस पॉइंट में, उसका स्टैट भी मैं आपको बताऊंगा। साढ़े बारह से मैच स्टार्ट होने वाला है, आप उससे पहले टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सिंपल ब्लू कलर का लिंक मिलेगा आपको, लिंक में आप प्रेस करके रिडायरेक्ट हो सकते हो टेलीग्राम पे। अगर लिंक काम नहीं किया, नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है काम करने का, स्टिल अगर काम नहीं किया तो गाइस आप at the rate team F D F search भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको फाइनल अपडेट मिलेंगे, तो जरूर से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, ठीक है। मैं प्रीफर करूँगा लिंक से ज्वाइन होने का। अगर लिंक काम नहीं किया तभी आप at the rate team F D F search करोगे तो चौदह हज़ार नौ सौ से ज़्यादा ऑलरेडी ज्वाइंट मेंबर्स आपको मिलेंगे, जहाँ पे आपको आफ्टर टॉस अपडेट वगैरह मिल जाएगा। अब आता हूँ मैं इस पॉइंट के मैच के ऊपर, ठीक है। क्लाउडी वेदर रहेगा, बट मुझे लगता है कि हल्का सा शावर होगा, बट I think match तो कंप्लीट होना चाहिए। बीओटी फर्स्ट मैच खेलेगा तो आपको ऑलमोस्ट मालूम चलेगा। मेरा मानना है इनसे तरार और जुल्फिकर को ओपन आना चाहिए, शनि खवाजा वन डाउन। अगर कोई नहीं खेला तो बात अलग, अदरवाइज जीशान महमूद को टू डाउन आना चाहिए ओवर गुरपाल रंधावा। जीशान महमूद ना आपके लिए बहुत बड़ा पन साबित हो सकता है। फर्स्ट मैच में अगर ज़्यादा अच्छा ना भी खेले, सेकंड मैच में मुझे लगता है कि खेलना चाहिए। इनसे मेन प्लेयर बेसिकली टॉप के फोर बैट्समैन होना चाहिए। मैं इनके कुछ पास्ट के रिकॉर्ड बताना चाहूँगा, जैसे कि जो वीकी सेक्शन में अगर ये गाइस ओपनिंग आया तो ठीक है, अदरवाइज मुझे नहीं लगता आना चाहिए। टी टेन में इनका कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। मैं बी ओ टी पहले बता दे रहा हूँ आपको, इनसे अली हसानी का कुछ ऐसा है, इनसे almost no doubt ninety percent players ना सभी लोग क्या करेंगे, परसेंटेज सिलेक्टेड, आई मीन जो फर्स्ट मैच में जो जितना अच्छा खेलेगा उसके पीछे भागेंगे। बट कुछ प्लेयर है जिनको आप ट्राई कर सकते हो, जिनमें से एक अमित जुल्फिकर फर्स्ट मैच जो भी करे आप ट्राई कर सकते हो। इनका दो मैच दो इनिंग्स में छब्बीस रन है, बट चांसेस है कि ऐसा ओपनर प्ले करे इस मैच में। एंड एक और प्लेयर अगर चले ना चले, बट सेकंड मैच में मेरे हिसाब से जेल में जरूर ट्राई करना है, शनि खवाजा। आठ मैच आठ इनिंग्स एक सौ तैंतीस रन, टी टेन का रिकॉर्ड बता रहा हूँ, एंड डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड अच्छा है। रिसेंटली जो टी टेन खेल के आ रहे हैं स्वीडिश टी टेन कप, उस पर भी इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था। गुरपाल रंधावा मुझे थोड़े ऑफ टाइप के प्लेयर लगे बिकॉज 11 मैच में चार ही ओवर डाले डोमेस्टिक में, टी टेन में नो डाउट, बट इसीलिए मैं शायद पसंद ना करूँ, बट फर्स्ट मैच में अगर बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस किया तो ट्राई कर सकते हो। रहमान अब्दुल ठीक ठाक बॉलर है, जेल में एटलीस्ट ट्राई कर लेना। Tarar guys as a opener play कर सकता है और ना आपको दो ओवर करते हुए भी दिखेगा। दो मैच में चार ओवर डाला है रिसेंटली स्वीडिश टी टेन कप में, तो एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है। कासिफ रशीद का कुछ ऐसा रिकॉर्ड है। अमीर रियाज ज़्यादा बॉलिंग करा, कराएगा मुझे नहीं लगता है, बट जिशान महमूद जरूर कराएगा। तो मेरा मानना है कि जिशान महमूद को जरूर ट्राई करना ओवर अमीर रियाज। इवन जिशान महमूद आपको ना अच्छा खासा बैटिंग भी करते हुए दिख सकता है। आठ मैच में इनका 97 रन भी है डोमेस्टिक में। यहाँ पे कुछ प्लेयर है, इनमें से ओसामा कुरैशी अगर खेलता है तो जरूर बॉलिंग डालेंगे। ग्यारह मैच में सत्रह ओवर, टी टेन का बता रहा हूँ मैं, सात विकेट भी है, तो ट्राई कर सकते हो। एफ ओ आर जो डेब्यू करेगा उनके बारे में मैं अब बताने वाला हूँ, तो आप पुराना ये पार्ट मिस थोड़ा भी मत करना। एंड हाँ, अगर आप लोग चैनल में नहीं हो, अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन दबा लेना एंड टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना ताकि आफ्टर टॉस अपडेट वगैरह मिल जाए। इनसे रोहित जुनेजा को ओपन आना चाहिए। गाइस एक्चुअली ना इनसे जो बंदा ओपन करता है डोमेस्टिक में उनका नाम है रोहित रोहित जुनेजा उसमें नहीं है, but most probably Rohit Juneja ही होंगे। रोहित रोहित, अनिरुद्ध राम, साहिल प्रसाद, ये जो टॉप के थ्री है ना इस टीम के लिए मेन है गाइस। इसके बाद जो बैट्समैन आते हैं ये थोड़े वीक पॉइंट है गाइस इस टीम के लिए, बट बॉलिंग से अर्पित तिवारी, अंकित पांडे दोनों अच्छे ऑप्शन है। और यहाँ से जुनेजा और साहिल प्रसाद आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा। अब सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन श्रीनी जेट्टी बोइना और आमेया बेंद्रे से कोई एक होने वाला है। अनिरुद्ध राम डोमेस्टिक में ओवरऑल छः मैच पाँच इनिंग्स में 58 रन, ठीक ठाक रिकॉर्ड है। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में तेरह मैच ग्यारह इनिंग्स में एक सौ अड़तालीस रन, नौ विकेट। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में इन्होंने अच्छा खासा बॉलिंग किया, बट जो डोमेस्टिक टी टेन थे जैसे कि स्वीडिश टी टेन कप हो गया और अदर्स टी टेन मिला के इनका, तो उस पर ज़्यादा बॉलिंग किया नहीं, बट हाँ बैटिंग से ओपनिंग आ सकते हैं guys Anirudh Ram. Sahil Prashar must pick हो जाते हैं। छः मैच पाँच इनिंग्स 93 रन नौ ओवर तीन wicket, very good T twenty record, must must pick है guys Sahil Prashar and one down खेलेंगे। अगर पहले इनिंग्स में इनका बैटिंग हुआ ना तो मैं मानता हूँ कि कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रख सकते हो। साथ ही साथ आपको ना डेथ में भी कराते हुए दिख सकता है, कंफर्म नहीं है बट दिख सकता है गाइस। मनीम का रिकॉर्ड कुछ सात में सात इनिंग्स में 42 रन, चार ओवर में दो विकेट है। जेल में ट्राई करने से कर सकते हो। जेट्टी जो है ना, जो चार मैच टी टेन का मैं बता रहा हूँ, तीन इनिंग्स में बाईस रन है बट दो ही ओवर है, मतलब कंफर्म बॉलिंग करके देगा पता नहीं है, बट हाँ बॉलिंग करने से ना विकेट मिलता है इनको। तीन विकेट है दो ही ओवर में। ओवरऑल छः मैच में फिर पंद्रह ओवर सात विकेट टी ट्वेंटी में। टी ट्वेंटी में अच्छा खासा बॉलिंग किया बट टी टेन में ज़्यादा बॉलिंग किया नहीं, बट हाँ करने से कैसे एक रॉ विकेट टेकर है। देखिए यहाँ पे भी विकेट अच्छा खासा है और यहाँ पे केवल दो ही ओवर में तीन विकेट है। रघुपति जी का रिकॉर्ड है नहीं फिलहाल। शशिकांत रविकांता, इन्होंने टी टेन में तो कुछ खास किया नहीं, बट टी ट्वेंटी में नौ मैच में दो विकेट है इनका, फोर्टी सेवन रन चार ओवर, मतलब हर मैच में कितना बॉलिंग कराएगा पता नहीं, तो मैं शायद ना ट्राई करूँ। कोथारी का कुछ पाँच मैच में केवल दो ही ओवर है। प्रभु दोराईराज चार मैच चार इनिंग्स में इकहत्तर रन दो ही ओवर एक विकेट। टी ट्वेंटी है इनका, टी टे, दो टी टेन खेला है, कुछ नहीं किया है।
कुछ आप ना जो ओवर्स है वो देखना कितने ओवर्स है। जैसे कि आप अगर देखते हो यहाँ पे बहुत अच्छे से साहिल प्रसार छः मैच में नौ ओवर डाला, मतलब मुझे लगता है कि इनको ओवर दो ओवर जरूर डालना चाहिए। तो ये देख के आपको ना बहुत कुछ आइडिया आ जाएगा कि कौन से प्लेयर कितने ओवर डाल सकते हैं। जैसे कि आप अर्पित तिवारी का देखो, आठ मैच में चौदह ओवर है, टी टेन का बता रहा हूँ, आठ मैच में चौदह ओवर है, ठीक है। और टी ट्वेंटी का अलग से मैंने लिखा नहीं, बट हाँ बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, सात विकेट है, बैटिंग से फोर्टी टू रन, तो आपको डिसेंट बैटिंग बट बहुत अच्छा बॉलिंग, मतलब दो ओवर डालेगा मतलब इंपैक्ट डाल सकता है। बाकी गाइस प्लेयर कैसा खेलता है मैच के, वो मैच के ऊपर डिपेंड करता है, बट हाँ प्लेयर कितना इंपैक्ट डाल सकता है, इंपैक्ट अब तक अच्छा खासा डाला है तो हम लोग ले लेंगे। गोर्थी का गाइस पाँच मैच में दो ही इनिंग्स दस रन है, बट टी ट्वेंटी में चौदह मैच में पाँच ओवर दो विकेट, तो मुझे दोनों ही कंडीशन अगर देखोगे गोर्थी का मुझे कुछ खास लगा नहीं। क्रांति बदागू छः मैच में पाँच विकेट है सात ओवर में, मतलब बहुत ज़्यादा बॉलिंग किया नहीं, बट हाँ पाँच विकेट है सात ओवर में, मतलब जब जब बॉलिंग किया ना ठीक ठाक विकेट निकाला, but not good in T ten, T ten में कुछ खास किया नहीं अब तक। धनंजय कुलकर्णी कुछ खास किया नहीं। रोहित जुनेजा मस्ट पिक हो जाते हैं। देखिए आठ मैच में ना एक सौ बयालीस रन आठ इनिंग्स में, ओपनिंग करते हैं, ग्यारह ओवर डाले, टी टेन का बता रहा हूँ, आठ मैच में ग्यारह, मतलब सोलह में से ग्यारह डाला है, और ज़्यादातर टाइम में बॉलिंग किया है गाइस, और विकेट बट बहुत ज़्यादा मिला नहीं, दो विकेट, बट स्टिल हम लोग ट्राई कर सकते हैं ऐसा ऑलराउंडर। ये जो सिंह अलीस है ये इनका कुछ खास रिकॉर्ड लगा नहीं, रमेला का खास लगा नहीं। अखिलेश बलासू दो मैच में एक ही ओवर डाले गाइस, और अंकित पांडे पाँच मैच में पाँच विकेट डाला है, पाँच ओवर डाले बट दो विकेट निकाले, ठीक ठाक बॉलिंग कर लेते हैं अंकित पांडे। अमेया बेंद्रे छः मैच में पाँच ओवर चार विकेट, और कुछ प्लेयर्स है जिनके रिकॉर्ड मिले नहीं। तो इस टीम से अगर मेन प्लेयर मुझसे पूछते हो आप तो मैं बताने वाला हूँ गाइस। देखिए फर्स्ट जो मैच होगा उसमें से तो बहुत सारे प्लेयर्स आ जाएंगे BOT के, एंड BOT का रिकॉर्ड भी मैंने आपको बता दिया, जिशान महमूद जैसे कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो चुके हैं। यहाँ से अगर देखते हो आप रोहित जुनेजा मेरे लिए मस्ट हो जाते हैं, अनिरुद्ध राम मेरे हिसाब से विकी सेक्शन से एक बेटर चॉइस है, साहिल प्रसार को आपको लेके जाना पड़ेगा, अर्पित तिवारी को लेके जाना पड़ेगा। अब ये चार आपके लिए ना मेरे हिसाब से इस टीम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अब पांचवा प्लेयर आपको ना आइदर अमेया बंद्रा जो और अंकित पांडे, अंकित पांडे के चांसेस ज़्यादा है कि अपने दो ओवर कंप्लीट कराए, तो मैं शायद अंकित पांडे के साथ जाऊं एंड तो मेरा हो जाएगा गाइस पाँच पिक, एक दो तीन चार पाँच। अब आइदर आप अगर फोर कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो, मतलब इस टीम से आप अगर चार ही प्लेयर लेना चाहते हो तो आइदर अनिरुद्ध राम वरना अंकित पांडे, किसी एक को ड्रॉप कर सक कर सकते हो आप अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। मतलब बैटिंग फर्स्ट हुआ तो मैं मानता हूँ कि अनिरुद्ध राम को ले लेना, अगर बैटिंग सेकंड हुआ तो गाइस आप अंकित पांडे को ले लेना, बिकॉज फर्स्ट इनिंग्स में अंकित पांडे तब बॉलिंग करेंगे, ये कंडीशन रहा। अदरवाइज मैं पांचों प्लेयर के साथ जाना पसंद करने वाला हूँ। कैप्टन चॉइसेस में हम लोग आते हैं guys, people will go with star performance of the last match, genuine सा बात है, सब भागेंगे उनके पीछे, बट हम लोग क्या कर सकते हैं, रोहित जुनेजा अच्छे प्लेयर है, बट मेरा मानना है ना एस प्रसार सबसे अच्छा चॉइस है इस मैच में एज अ कैप्टन वाइस कैप्टन मैं पसंद करूंगा, एटलीस्ट आप मैं मिनी जेल में तो जरूर बनाऊंगा। अर्पित तिवारी अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो गाइस आप ट्राई कर सकते हो, डिसेंट बॉलर है, रिकॉर्ड अच्छा खासा है, और गाइस अगर दो विकेट निकाला तो शायद कैप्टन भी बन जाए। बाकी फाइनल अपडेट आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिलहाल साहिल प्रसार, एस खवाजा, ए जुल्फिकर है हमारे पार्ट। फर्स्ट मैच में ए जुल्फिकर अगर ओपन नहीं किया तो मैं ड्रॉप करने वाला हूँ। अनिरुद्ध राम, एम तरार वाइस कैप्टन है फिलहाल, आर पी तिवारी है, रोहित जुनेजा कैप्टन, ये कैप्टन नहीं रहेंगे। मेरा मोस्ट प्रोबेबली कैप्टन साहिल पशर रहेगा, बट रोहित जुनेजा ना विद बैट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और साहिल पशर ना प्योर ऑलराउंडर है। अच्छे से आप समझे ना, ये विद बैट ज़्यादा एक्टिव है और ये ओपनिंग भी करेगा, तो ये भी एक अच्छी चॉइस है। स्पेशली चेजिंग में आई थिंक रोहित जुनेजा एक अच्छी चॉइस हो जाते हैं ज़्यादा थोड़ा, बट आप साहिल पशार यूज़ कर सकते हो जो आपको डेथ में भी करा सकता है। तो इन दोनों से किसी एक को कैप्टन वाइस कैप्टन और शायद दोनों को आप यूज़ कर सकते हो। आर अब्दुल फिलहाल मैंने रखा है, आफ्टर टॉस चलो डिसाइड करेंगे रखेंगे या नहीं रखेंगे। अमिया बैंड्रे है हमारे पास, अंकित पांडे और गाइस यहाँ पे कौन है, जेड मोहम्मद। इस टीम से मैं शायद यहाँ पे ए बैंद्रे के जगह ना एक बॉलर घुसा लूँ, बिकॉज इनसे जो बॉलिंग दो ओवर कराएगा ना फर्स्ट मैच में, उनसे मैं उनको ले लूँगा अपने टीम में। बाकी फाइनल अपडेट आपको आफ्टर टॉस ही मिलने वाला है, तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys, bye.